नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel ITI 360 degrees में। फोर्थ मेरिट लिस्ट में जिन छात्रों ने नए फॉर्म भरे हैं या पुराने छात्र हैं जिनने फॉर्म भरा हुआ है तो उनने अपना फॉर्म में करेक्शन किया होगा। तो मैंने एक वीडियो के माध्यम से बताया है कि अब उनको आगे क्या करना है। उनको एक रैंक कार्ड जनरेट होगा ऑफिशियल वेबसाइट से, मैंने बताया था, उसे कॉलेज में सबमिट करना है। तो रैंक कार्ड का जो लिंक है वो कब एक्टिवेट होगा उसका एक ऑफिशियल ऑर्डर आ गया है। गवर्नमेंट मेरे गवर्नमेंट आईटीआई में ऑर्डर आ गया है विभाग का, तो मैं उस ऑर्डर को आप लोगों को दिखा देता हूँ। आप लोग यहाँ पर देख भी सकते हैं कि अधिशासी निदेशक राज्य व्यावसायिक परिषद उत्तर प्रदेश द्वारा ये लेटर आया हुआ है। समस्त जो है जनसा जन सूचना विभाग को, मतलब पहले तो इनने बोला है कि इसको आप जो है लिंक एक्टिवेट होगा रैंक कार्ड का, इसको आप पहले अखबार में छपवाइए, प्रेस विज्ञप्ति दीजिए ताकि सारे बच्चों में जो इसके इच्छुक हैं उनमें ये इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए। तो मैं भी वही इन्फॉर्मेशन पहुंचाने का काम ही कर रहा हूं। तो आप लोग यहां पर देख सकते हैं ये जो लिंक है ये 25 तारीख मतलब कल जो है वो एक्टिवेट होगा और कल के ही अखबार में ये न्यूज़ छपी जाएगी कि लिंक एक्टिवेट हो गया है। आप लोग अपना रैंक कार्ड download करके कॉलेज में जमा कर सकते हैं। चलिए अब मैं इसका जो है फिर नीचे दिखा भी देता हूँ आप लोगों को। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं पॉइंट नंबर थ्री जो है यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इसको कि पॉइंट नंबर टू देखिए आप लोग कि राजकीय संस्थानों में अभ्यर्थी को वेबसाइट, ये ऑफिशियल वेबसाइट है। चौथे चरण के लिए रैंक पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो दो प्रकार के लिंक उसमें होंगे, पूर्व में पंजीकृत की रैंक और नए जो नए छात्र फॉर्म भरे हैं उनकी रैंक। तो ये इन दोनों का प्रिंट आउट आप लेंगे। प्रिंट आउट लेने के बाद और जो ऑनलाइन आवेदन आपने किया है उसके साथ आप जो नोडल प्रधानाचार्य है उसके पास आप जो है जमा कर देंगे। साथ में ही जिस आईटीआई में आपने अप्लाई किया है उस आईटीआई में आप रैंक कार्ड और जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है, ऑनलाइन फॉर्म है, उसके साथ आप आईटीआई में जमा कर देंगे जिस कॉलेज में आपने अप्लाई किया है। आशा करते हैं ऐसे छात्र जो फोर्थ मेरिट लिस्ट का इंतज़ार कर रहे हैं उसमें नंबर आने के लिए अपनी कोशिश करना है, तो उसी में एक जो है कदम ये बढ़ा दिया गया है। आप लोग जो है रैंक कार्ड जो 25 तारीख कल लिंक, लिंक एक्टिवेट होगा, जैसे लिंक एक्टिवेट होगा मैं आपको सूचना दूंगा। साथ में वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कैसे आपको अपना रैंक कार्ड download करना है और उस रैंक कार्ड download होने के बाद उसका आप प्रिंट आउट निकाल लीजिए। साथ में ही आप आईटीआई के फॉर्म का प्रिंट आउट दोनों मिला के आप लोग जिस आईटीआई में अप्लाई किए वहाँ पर जाके जमा कर दीजिएगा। उसके बाद जो है फोर्थ मेरिट लिस्ट कब आएगी उसका भी एक नोटिफिकेशन, एक जो है ऑर्डर गवर्नमेंट से आ चुका है, तो आप लोगों को वो भी मैं इस शाम तक उसका ऑर्डर दिखाऊंगा और आपको बताऊंगा कि फोर्थ मेरिट लिस्ट में आप लोग कब तक एडमिशन ले सकते हैं और फोर्थ मेरिट लिस्ट जो है वो कब तक आ सकती है। एक फिक्स डेट उसकी आ गई है, ऑर्डर आ गया है सरकार का, तो वो उसका वीडियो का इंतज़ार आप लोग करिए, शाम तक आपको वो वीडियो मिल जाएगा। आशा करते हैं इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर अगर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।